बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि dependent एंड independent variables क्या होते हैं और वेरिएबल्स होते क्या हैं असल में। इन चीज़ों के बारे में हम देखेंगे क्यों, क्योंकि जब हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करेंगे और इन्फ्रेंशियल statistics में जंप इन करेंगे तब हमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ और हम देखते हैं कि किस तरीके से ये दोनों dependent वर्सेस independent variable जो है हमारे पास काम आते हैं। मिसाल देता हूँ मैं आपको कि हम एक एनालिसिस कर रहे हैं और उस एनालिसिस के अंदर हमने कोई डेटा इकट्ठा किया है, ठीक है। दो तीन चार, ये चार कॉलम आ गए हैं A B C D. Data के अंदर जो कॉलम्स होते हैं हम इन्हें वेरिएबल्स भी बोलते हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि वेरिएबल्स जो हैं वो डेटा के अंदर कॉलम्स को हम वेरिएबल्स कह सकते हैं, ठीक है। और अक्सर औकात हम वेरिएबल्स इन्हें इस वजह से बोलते हैं क्योंकि ये चीज़ चेंज होती रहती है और वेरिएबल की डेफिनेशन भी यही है कि जो चीज़ चेंज होती जाए। फॉर एग्जांपल हमारे पास जब हम two x plus one is equal to six लिखते थे तो हमारे पास आपको पता है कि ये कांस्टेंट होता था, एक्स हमारे पास वेरिएबल है और ये कॉफिशेंट होता था। सो, जब हम नंबर थ्योरी या डिफरेंट किस्म के जब हम लीनियर अलजबरा को एक्सप्लोर कर रहे थे तब हमने देखा तो एक्स इसमें वेरिएबल को बोला जाता था। वेरिएबल is something जो चेंज होती जाए, ठीक है। अब आपको भी पता है जब आप एक डेटा कलेक्ट करते हैं कॉलम के अंदर पहले सेल में वैल्यू एक होती, दूसरे में चेंज, तीसरे में चेंज, चौथे में चेंज, और जब आपके पास हज़ारों वैल्यू होती है वो चेंज होती जाती हैं। इस वजह से हर कॉलम को हम वेरिएबल बोलते हैं, ठीक है। अब वेरिएबल की समझ हमें आ गई, जो चीज़ चेंज होती जाए, ठीक है, उसको कहते हैं वेरिएबल। अब independent एंड dependent variable कौन से हैं? Independent versus dependent variable. Dependent variable versus independent variable, ये हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जब भी हम statistics को पढ़ रहे होते हैं या data science को देख रहे होते हैं। उसकी रीज़न क्या है? मेन रीज़न ये है कि अगर हमारे पास कोई एनालिसिस हम कर रहे हैं ना, dependent और independent variable की बेस पे हम मशीन लर्निंग मॉडल्स को सिलेक्ट करते हैं, स्टैटिस्टिकल टेस्ट्स को इसकी इनकी बेस पे सिलेक्ट करते हैं, स्टैटिस्टिकल टेस्ट्स को, ठीक है। इसके अलावा जब भी हम कोई हाइपोथेसिस टेस्ट करते हैं उनके अंदर भी इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा होती है, ठीक है, हाइपोथेसिस टेस्टिंग की, जो आज का हमारा लेक्चर का पार्ट भी है वो भी हम देखेंगे। अब dependent variable क्या होता है और independent variable क्या होता है, इन दोनों में फ़र्क देखते हैं, ठीक है। पहली चीज़ तो ये, ये वाला वो वेरिएबल है independent जिसको हम रिसर्च के अंदर चेंज करते हैं या हम इस वेरिएबल को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, या आप ये कह सकते हैं कि साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट के अंदर ये हमने खुद से इंक्लूड करके इसकी डिफरेंट वैल्यूज़ रखी होती हैं, मतलब 10 ग्राम, 15 या 20 ग्राम और 30 ग्राम। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूँ कि आपके पास जो इस साइड पे independent variable है वो आपका है फूड, यानी कि आप कितनी कैलोरीज या फूड को कंज्यूम करते हैं, ठीक है। वो जो रेशो है आप 10 रख लें, 20 रख लें और 30, ठीक है, ये आपके पास आ गया फूड। इसको बोलेंगे हम independent variable, क्योंकि ये आपने खुद से कंट्रोल कर लिया है। अब इस फूड के खाने से आप जो वेरिएबल को मेजर करेंगे उसको हम बोलते हैं dependent variable, जो हमने उसकी बेस पे, यानी कि ये जो हमने 10 पे देखी वैल्यू, हम देखेंगे dependent variable क्या होगा। कोई भी एक वेरिएबल जिसको फूड को खाने के बाद आप चेंजेस लेके आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपका बॉडी वेट। बॉडी वेट जो है ये खाने पे डिपेंड करता है कि नहीं, आप इसको स्टडी कर रहे हैं और जब आप इसको मेजर करते हैं बॉडी वेट को 10 पे, 20 पे और 30 पे, ये 10 20 30 क्या है, यही वाली वैल्यूज़। इन तीन वैल्यूज़ के अगेंस्ट जब आप मेजर करते हैं तो इसको बोलते हैं dependent variable, because ये जो वेरिएबल है बॉडी वेट, ये डिपेंड कर रहा है इस वेरिएबल पे, ठीक है। तो इसी वजह से dependent variable को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, the variable being tested, variable being tested, जो हम चीज़ को देखना चाह रहे हैं, जो वेरिएबल हम टेस्ट कर रहे हैं वो बॉडी वेट है, ठीक है। और फूड जो है इसको कंट्रोल करके हम देख रहे हैं कि क्या बॉडी वेट पे कोई असर पड़ता है कि नहीं। डाइटिंग प्लान इससे बनते हैं और, और भी काफ़ी चीज़ें इससे बनती हैं, ठीक है। और ये जो है ये मेजर किया जाता है, मेजरमेंट जो हम बार बार पढ़ रहे थे इसकी मेजरमेंट की जाती है, या हम ये कह सकते हैं कि we measure, we measure this variable, हम इस वेरिएबल को मेजर, मेजर करते हैं। अब जो चीज़ हम मेजर कर रहे हैं ख़ुद से, ये हम मेजर कर रहे हैं, ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो हमारे पास वैल्यू आ गई हम सिर्फ उसको एक पैमाने के साथ मेजर कर सकते हैं, ठीक है। हम ये नहीं देख सकते कि हमने जो पहले से, फॉर एग्जांपल ये जो है ये 10 20 30 हमने पहले से डिसाइड की हैं, इसकी वैल्यू हमारे पास डिसाइडेड नहीं है, हम इसकी वैल्यू को मेजर कर रहे हैं, ठीक है। इसकी एक और मिसाल देता हूँ। हमारे पास कॉम्प्लेन पीने से, कॉम्प्लेन जो है आपको पता है कॉम्प्लेन क्या होता है, जिससे आपकी हाइट बढ़ती है। क्या हाइट पे कोई असर हो रहा है, क्या आपकी हाइट बढ़ रही है? ठीक है, आप क्या करें, बच्चों को कॉम्प्लेन पिलाएं। फॉर एग्जाम्पल जो कॉम्प्लेन का पिलाना होगा या उसकी डोज होगी वो हमारा independent variable है, independent variable, ठीक हो गया, कॉम्प्लेन की डोज। और वो हो सकती है कि जी 10 ग्राम रोज़ाना का देना है, या इसको मैं सीधा रख लेता हूँ 10 ग्राम के बजाय 1 टेबल स्पून या टी स्पून, टेबल स्पून कर लेते हैं, ठीक है। 1 टेबल स्पून रोज़ाना देने से क्या फ़र्क पड़ता है, 2 टेबल स्पून देने से क्या फ़र्क पड़ता है, हम इसकी बेस पे अंदाज़ा लगा लेते हैं। और जब हम 1 टेबल स्पून दे रहे हैं तो हमारे पास परसेंट डिफरेंट है, 2 टेबल स्पून दे रहे हैं तो वो डिफरेंट है। तो हम 1 टेबल स्पून वाले जितने भी हमारे पास लोग हैं उन लोगों की हम हाइट जब मेजर करेंगे, हाइट जो है हमारे पास dependent variable है। क्या है? Dependent.
सो dependent ये हो गया, कॉम्प्लेन की डोज हमारे पास independent है। This is how you can actually have an idea about dependent and independent variable, ठीक है। अब हमारे पास हाइट जो है वो हमारे पास ऐसा वेरिएबल है डेटा के अंदर जो हमारे पास क्या है, dependent. अब होता क्या है, जब आप एक डेटा लेते हैं ना, तो एक ही डेटा फ्रेम के अंदर कॉलम्स जो हैं वो सारे के सारे वेरिएबल्स होते हैं। यहाँ पे अगर आप डोज लिखेंगे कॉम्प्लेन की दो चार दो चार दो चार इस तरीके से, तो ये आपका वेरिएबल है जो independent है। फिर आप यहाँ पे हाइट मेजर करते हैं, सो then you will say कि हमारे पास जो हाइट आ रही है वो किसी की सोलह नहीं, मैं यहाँ पे कह देता हूँ कि किसी की चार फीट है, किसी की छः फीट है, किसी की पाँच फीट है, किसी की तीन फीट है, किसी की चार फीट है। तो ये जो वेरिएबल कर रही है हाइट जो हमने मेजर करके लिखी है, वी कैन से कि ये वाला जो है हमारा रेड वाला ये independent variable है। So that's very easy, independent and dependent variable हमारे इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसे हमारे पास, अ, दोनों वेरिएबल्स जो हैं वो आते हैं। अब यहाँ पे इन दोनों वेरिएबल्स के अंदर कोई ख़ास फ़र्क जो है उसको हम देखते हैं कि किस किस्म का हम फ़र्क और भी इन दोनों वेरिएबल में देख सकते हैं। यहाँ पे ये आपके सामने स्क्रीन नज़र आ रही है, यहाँ पे अगर आप देखें हमारे पास इसकी डेफिनेशन ये है कि वेरिएबल that is changed और कंट्रोल्ड इन साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट, इसको बोलते हैं independent variable. और ये कंट्रोल होता है हमारे एक्सपेरिमेंट का, हम खुद से इसे मैनिपुलेट करते हैं या सिलेक्ट करते हैं हम खुद से, जो रिसर्चर हैं या साइंटिस्ट हैं, ठीक है, जब सैम्पलिंग ले रहे होते हैं। और ये डिटरमिन करता है कंडीशंस क्या हैं, ग्रुप्स कौन से हैं स्टडी के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जांपल, देसी एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको देता हूँ, temperature level in a study to use its effect on crop growth, ठीक है। आप क्या करते हैं, डिफरेंट किस्म के जो टेम्परेचर लेवल है उनको चेक करते हैं to see the effect on crop growth. जिस चीज़ पे इफेक्ट देखना है तो ये हमारे पास हो गया independent और क्रॉप ग्रोथ हमारे पास dependent हो गया। इसी तरीके से यहाँ पे देखें हमारे पास dependent variable, variable being tested and measured in scientific experiment, observed and measured, इसमें क्या होता है, changes in response to the independent variable, outcome और results that is measured to see the effect of independent variable, crop growth होती है in response to the different temperature level, ठीक है जी। टेम्परेचर लेवल हमारे पास यहाँ पे हो गया independent और क्रॉप ग्रोथ हो गया हमारे पास dependent variable. इसकी एक और, और मिसाल आपको दे देता हूँ, वो आपको याद होगा ना कि जितनी बारिश होती है उतना पानी आता है, उतना पानी आता है, ठीक है। जब ज़्यादा बारिश होती है तो ज़्यादा पानी आता है। इसका मतलब है कि रेन जो है, ये ज़ाहिर बात है हमारे कंट्रोल में तो नहीं है, but we can actually have an idea कि रेन जो है हमारे पास independent variable है। क्यों? क्योंकि हम इसकी बेस पे चेक कर रहे हैं कि पानी कितना आ रहा है सड़कों पे, ठीक है, वाटर लेवल्स।
तो हमारे पास इस तरीके से भी dependent एंड independent हम देख सकते हैं। ये मैंने इस वजह से मिसाल दी है कि जितनी बारिश होती, बारिश ज़्यादा होगी तो ज़्यादा पानी आएगा, बारिश कम होगी तो कम पानी आएगा। ये आपने अक्सर औकात सुना होगा। अब independent एंड dependent variable आपको समझ आ गई। अब हम आहिस्ता आहिस्ता आगे मूव कर रहे हैं और इन्फ्रेंशियल statistics को और भी डिटेल में देख रहे हैं।